Hello everyone, welcome to Magnet Brains. Myself Prateek Kand स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel magnet brains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल बाकायदा फ्री ऑफ कॉस्ट। केजी से लेकर के class 12 तक का पूरा एजुकेशन सब आपको मिल जाएगा डिटेल्ड वीडियो फॉर्मेट में। और अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप जानते हैं क्या करना है आपको। Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल भी है, जा करके सब्सक्राइब कर लेना और एकदम याद से, एकदम याद से ना नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। इससे होता क्या है ना कि जैसे हिंदी मीडियम के चैनल पर कोई वीडियो अपलोड होता है, चाहे वो रिकॉर्डिंग हो, कोई लाइव क्लास हो, कोई लाइव अपडेट हो, तो उसकी जानकारियां, उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएंगे। आप किसी भी कंडीशन में कुछ भी मिस आउट नहीं करेंगे। बस एक बात का आप खास ख्याल रखें कि हिंदी मीडियम के चैनल पे क्लास 6 से class 12 तक का पूरा कंटेंट अवेलेबल है। कौन कौन से स्टेट बोर्ड से सर? एमपी बोर्ड है, बिहार बोर्ड है, यूपी बोर्ड है, राजस्थान बोर्ड है और दिल्ली बोर्ड है। और अगर आपको E-Notes या ई बुक्स चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी आपको, जाकर के आप चेकआउट करें, वहां से आप E-Notes और ई बुक्स भी अवेल कर सकते हैं। ठीक है, तो चलें अब जरा कहानी को शुरुआत देंगे। Class 12 physics chapter 6 electromagnetic induction का लेकर के आ गया हूं NCERT Solutions. ठीक है भाई, मैंने हमेशा कहा है, बार बार कहा है कि किसी भी चैप्टर पे कितनी अच्छी पकड़ बन गई आपकी, इस बात को ना क्रॉस चेक करने के लिए एक बार जरूर ncert के सोल्यूशन जो है ना वो ट्राई कर लेने चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे ये बहुत ही आरामदायक चैप्टर था, उसमें कम क्वेश्चंस भी ncert के अंदर। तो चले बिना समय लगाए लेकर के चलते हैं आपको इसके पहले वाले क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, Predict the direction of induced current in the situations described by the following figures। ठीक है, तो भाई डायरेक्शन क्या होगा इंड्यूस्ड करंट का, वो अपने को फिगर आउट करना है। ठीक है, अब जरा आप गौर करते हुए चलेगा, जैसे मैं साउथ पोल को पास लेकर के आ रहा हूं, अगर आप लोगों ने लेक्चर्स देखे हैं मेरे तो आपको पता होगा मैंने इसमें एक फंडा सिखाया था, ना सही से पास आने देगी ना सही से दूर जाने देगी। ठीक है, इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन को निकालने के लिए सबसे सटीक फंडा क्या था कि ना सही से पास आने देगी ना सही से दूर जाने देगी, in accordance with Lenz law. ठीक है, देखो भाई, जब ये साउथ पोल पास आ रहा है, ठीक है, तो साउथ पोल को ये सही से पास आने देगी नहीं। ठीक है, इसका मतलब क्या कि यहाँ पे खुद साउथ पोल का इंडक्शन हो जाएगा। ठीक है, और जब यहाँ पर साउथ पोल का इंडक्शन हो जाएगा, जरा गौर करना अच्छे से, ठीक है, साउथ पोल यहाँ पास आ रहा है, साउथ पोल को पास आने देगी नहीं, तो यहाँ पे साउथ पोल को पास आने से अपोज करेगी। भाई साउथ पोल को पास आने से अपोज करने का मतलब क्या है, खुद यहाँ पे एक साउथ पोल का इंडक्शन करवा लेना। ठीक है, और जब यहाँ पे साउथ पोल का इंडक्शन होगा, दैट बेसिकली शोज किस तरह का करंट है सर। यहाँ पे जब साउथ पोल का इंडक्शन हो रहा है ना, इसका मतलब यहाँ पे क्लॉकवाइज करंट है। ठीक है, और सर जब यहाँ पे क्लॉकवाइज करंट आएगा ना, बहुत बारीकी से चेक करना भाई, ऐसा, ठीक है, और सर ये करंट ऐसे घूमता हुआ आएगा ऐसा, ठीक है, और फिर ये करंट जो है ना सर, फिर ये करंट जो है ना सर वो ऐसा निकल जाएगा इसके थ्रू, ठीक है। तो अगर आप सर्किट वाइज चेक करेंगे ना, अगर आप सर्किट वाइज चेक करेंगे ना सर, तो ये करंट ऐसा गया, ये करंट फिर यहाँ से ऐसा आया और फिर ये करंट ऐसा आ रहा है। इसका मतलब समहाउ अगर आप इसमें चेक करें तो करंट जो है ना वो P से Q की दिशा में बढ़ रहा है। करंट जो है ना सर वो यहाँ पे किस दिशा में बढ़ रहा है, तो सर करंट यहाँ पे बढ़ रहा है P से Q की दिशा में। तो मैं इसमें फर्स्ट का जो A वाला ऑप्शन है, फर्स्ट का जो ए वाला क्वेश्चन है, तो उसमें अपन लिख देंगे कि direction is from P to Q। क्या आप लोग को ये वाली बात समझ में आ गई? तो फर्स्ट वाले में लिख देंगे direction from P to Q। और मैं चाहता हूं कि डायग्राम आप बनाते हुए चलें, ठीक है। मैं चाहता हूं कि डायग्राम जो है ना आप बनाते हुए चलेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। अब ज़रा इसके ऊपर ध्यान देते हैं, प्लीज फोकस। देखो यहाँ पे ना, यहाँ पूछा है कि इन दोनों कॉइल्स में क्या होगा डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस करंट। देखो साउथ पोल इसके पास आ रहा है, ठीक है। जब साउथ पोल इसके पास आएगा ना तो फिर ये कैसे बिहेव करेगा, ये ट्राई करेगा कि ये साउथ पोल को पास आने से रोके, ठीक है। जब ये साउथ पोल को पास आने से रोकने का ट्राई करेगा, प्लीज फोकस, जब ये साउथ पोल को पास आने से रोकने का ट्राई करेगा तो ये खुद अपने अंदर क्या इंड्यूस कर लेगा सर, इसको रिपेल करना है, खुद साउथ पोल इंड्यूस कर लेगा। जब साउथ पोल इंड्यूस कर लेगा मतलब इस वाले फेस में current will be something like this, बोलो हाँ कि ना? यस सर, इस वाले फेस में current will be something like this, ये आई था इंड्यूस करंट, ठीक है। तो ये जब करंट ऐसे अंदर आएगा ना तो ये करंट जा रहा है सर दरअसल ऐसे पीछे की तरफ, फिर पीछे, फिर पीछे, फिर पीछे। तो करंट अगर ऐसे जा रहा है और पीछे की तरफ जा रहा है तो फिर करंट ऐसे निकल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसमें कॉइल वाइज चेक करूंगा ना कि कॉइल में कहां से कहां करंट दिख रहा है मुझे, तो सर कॉइल में जो करंट है ना सर वो इस दफा दिख रहा है अपने को क्यू से पी जाता हुआ। करंट इस दफा कहां जा रहा है सर, क्यू से पी जा रहा है कॉइल के अंदर से अगर अपन चेक करेंगे तो, ठीक है। तो बी वाले में क्या है, क्यू टू पी, बी वाले में क्या है सर, क्यू टू पी जा रहा है करंट, ठीक है। ये डायग्राम वाइज समझ में आ गया। अब आपको लेकर के चलेंगे इसके दूसरे वाले कॉइल की तरफ, लेकिन जरा बस मुझे यहां तक कंफर्मेशन देना कि यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया है कि नहीं हो गया, ठीक है। अब जरा यहां पे फोकस करो, देखो इस कॉइल के रिस्पेक्ट में क्या हो रहा है ना सर, इस कॉइल के रिस्पेक्ट में ये जो नॉर्थ पोल है ना, ये नॉर्थ पोल जा रहा है सर ऐसे बाहर, ठीक है। मतलब इस कॉइल से नॉर्थ पोल जो है सर वो दूर जा रहा है, ठीक है। अब अगर इस कॉइल से नॉर्थ पोल दूर जा रहा है तो इस वाले फेस पे कैसा इंड्यूस हो जाएगा, देखो अगर यहां से नॉर्थ पोल दूर की तरफ जा रहा है ना, इसका मतलब पक्की बात है कि फिर यहाँ पे साउथ इंड्यूस होगा। क्या इंड्यूस होगा सर, साउथ इंड्यूस होगा, ठीक है। अब यहाँ तो बहुत एकदम घुस गया डायग्राम अपने आप में, ठीक है। तो जब यहाँ पे साउथ पोल इंड्यूस होगा ना तो it will be something like, इस पे चेक कर लो, ठीक है। जब साउथ पोल का इंडक्शन हो रहा है इसका मतलब करंट ना ऐसा करता हुआ आ रहा है, ठीक है, इस तरफ से, इस तरफ से देखो जब यहाँ पे नॉर्थ पोल बाहर आ रहा है ना, तो जब नॉर्थ पोल दूर जा रहा है तो फिर उसको अट्रैक्ट करने का ट्राई करेगा, तो यहाँ पे साउथ पोल का इंडक्शन हो जाएगा। और जब साउथ पोल का इंडक्शन होगा, देखो करंट आया, करंट चला गया ऐसे पीछे करके, ठीक है।
बहुत बारीक काम है। करंट देखो, ये जो कॉइल है ना, ये कॉइल ऐसा है कि पहले कॉइल ऐसे अंदर गया, फिर ऐसे बाहर आया, फिर अंदर गया, फिर ऐसे बाहर आया। तो जब क्लॉकवाइज चल जाएगा ना करंट तो will be something like this, अगर आप समझ पाए तो ऐसा, ठीक है। हर कॉइल में क्या है कि करंट ऐसा, यहां से ऐसा बाहर और फिर ऐसा ऐसे यहां से बाहर, तो ऐसे करते करते करंट जो है ना वो यहां पे ऐसा, ये ऐसा आया और इस कॉइल के थ्रू निकल गया, मतलब x to y जा रहा है, ठीक है। इसका मतलब क्या है सर, x to y जा रहा है इंड्यूस करंट। तो अपन इसको यहां लिख देते हैं C वाले केस में क्या है, अच्छा उस वाले केस में ना, तो एंड x to y। भाई सिर्फ इसका एक ही लॉजिक है जो कि आपको दिमाग में रखना है सर। वो क्या लॉजिक है कि अगर नॉर्थ पोल यहां से पास आने का ट्राई करेगा तो नॉर्थ पोल को सही से पास भी नहीं आने देगी, और अगर नॉर्थ पोल दूर जाने का ट्राई करेगा तो नॉर्थ पोल को सही से दूर भी नहीं जाने देगी। क्या आप इस शानदार सी बात को समझ पाए? यस सर, बिल्कुल समझ पाए। तो इसलिए मैंने कहा था कि ना पास आने देगी ना दूर जाने देगी, ठीक है। बेसिकली क्या होता है ना, अगर आप in terms of Lenz law बात करें तो होता यह है कि जो पोलैरिटी होती है इंड्यूस्ड ईएमएफ की, जो पोलैरिटी होती है इंड्यूस्ड ईएमएफ की, वो दरअसल ऐसे काम करती है कि वो मैग्नेटिक फ्लक्स में आने वाले चेंज को अपोज करती है, ठीक है। तो ये दो खूबसूरत सी बातें आप लोग को समझ में आ गई क्या? मैं एक ही साथ में आपको पूरे आंसर का स्क्रीनशॉट लेने का मौका दे दूंगा, आप बेफिक्र रहें। ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर है, ठीक है। आगे बढ़ जाए। यस सर, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पे सी वाला केस देखना, टैपिंग की जो है ना उसको अपन ने जस्ट क्लोज करा है, <coughs> टैपिंग की को अपन ने जस्ट क्लोज करा है। अब कई लोग सोचते हैं कि सर ये जो कॉइल है इसमें हम क्या समझे सर, क्लॉकवाइज समझें कि एंटी क्लॉकवाइज समझें? बिकॉज ऐसा होता है भाई, इसको अगर तुम देखो ना इस वाले को ढंग से, तो फिर तुम्हें अगर तुम इस सेंस में चेक करोगे तुम्हें क्लॉकवाइज नजर आएगा, ठीक है, लेकिन एक और सेंस में तुम्हें ये एंटी क्लॉकवाइज भी नजर आ सकता है, ठीक। तो मेरी बात सुनते हुए चलना, सिंपल सी बात है, जब भी डायग्राम ऐसा वाला आता है ना, you have to focus from the left hand side, ठीक है। आप इसको अगर लेफ्ट हैंड साइड से देखो, ठीक है, अगर तुम इसको ना ऐसे देखो तो तुम्हें ये समझ में आता है कि भाई ये ना ऐसे 9 12 3 6, 9 12 3 6, तो दिस इज बेसिकली क्लॉकवाइज, ठीक है। क्या आप लोग को ये वाला फंडा समझ में आ रहा है? एक बार मुझे यहां तक का कंफर्मेशन दे दो, ये जो सी वाला कॉइल तुमको नजर आ रहा है, ठीक है, सी वाले के अंदर जो पहला वाला कॉइल समझ में आ रहा है, क्या तुम्हें वो दिख रहा है कि वो क्लॉकवाइज है कि एंटी क्लॉकवाइज है? ठीक है, जल्दी जल्दी जल्दी, लेफ्ट से आया समझ, लेफ्ट से आ गया समझ, ठीक है। तो सर लेफ्ट से देखने में, लेफ्ट साइड से देखने में, लेफ्ट साइड से देखने में this seems to be a clockwise, ठीक है। <clears throat> अगर लेफ्ट साइड से देखने में ये क्लॉकवाइज है, लेफ्ट साइड से देखने में ये क्लॉकवाइज है, तो ऑब्वियसली फिर ये राइट साइड से देखने में क्या हो जाएगा सर, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। अगर ये जो कॉइल है, अगर ये लेफ्ट साइड से देखने में क्लॉकवाइज है तो राइट साइड से देखने में कैसा हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज। और जब एंटी क्लॉकवाइज बन जाएगा तो एंटी क्लॉकवाइज अगर है तो कौन सा पोल यहाँ पे इंड्यूस होगा, जरा गौर करते हुए चलना। अगर सर एंटी क्लॉकवाइज है ना तो ये इस तरफ से बनेगा सर नॉर्थ पोल, बोलो हाँ कि ना, ठीक है। तो जब मैंने इस कॉइल को देखा ना ये ऐसे लेफ्ट हैंड साइड से, तो यहाँ पे जो करंट है ना, ये करंट मुझे को दिखाई दे रहा है क्लॉकवाइज। तो क्लॉकवाइज का मतलब होता है साउथ पोल का इंडक्शन, तो पीछे क्या हो जाएगा, नॉर्थ पोल का इंडक्शन। अब जरा अच्छे से पूरा फोकस करते हुए चलना। देखो यहाँ पे आ गया नॉर्थ पोल, तो जैसे अपन ने की को क्लोज किया है ना, तो करंट यहाँ पे बढ़ रहा है, करंट यहाँ पे बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या कि नॉर्थ पोल यहाँ पे बढ़ रहा है। क्या बढ़ रहा है सर, नॉर्थ पोल यहाँ पे बढ़ रहा है। या फिर ऐसा मान लो कि नॉर्थ पोल ना यहाँ पे मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ रही है नॉर्थ पोल वाली, ठीक है। तो जो यहाँ पे इंड्यूस होगा ना, वो ऐसा इंड्यूस होगा कि वो चेंज इन फ्लक्स को अपोज करेगा, ठीक है। तो नॉर्थ, जैसे यहाँ पे देखो नॉर्थ पोल यहाँ पे बढ़ रहा है, कैसे बढ़ रहा है नॉर्थ पोल, क्योंकि सर मैंने स्विच को ऑन कर दिया है, करंट अभी बढ़ना स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो नॉर्थ पोल की स्ट्रेंथ बढ़ रही है, तो नॉर्थ पोल को बढ़ने से रोकने के लिए क्या करना पड़ेगा, सामने एक नॉर्थ पोल का इंडक्शन करना पड़ेगा। और जब तुम सामने एक नॉर्थ पोल का इंडक्शन कर दोगे ना, तो इसमें एंटी क्लॉकवाइज करंट आ जाएगा। मैं जो बोल रहा हूं वो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज करंट आ जाएगा, तो एक्स वाई जेड, ठीक है। तो जेड एक्स वाई या एक्स वाई जेड बेसिकली क्या है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट आ जाएगा। आया समझ? एक्स वाई जेड के डायरेक्शन में जो है ना वो करंट आ जाएगा, पक्का ये वाला समझ में आ गया। तो अपन यहाँ पे क्या बोल देंगे, इसका आंसर क्या हो जाएगा sir, X Y Z, X Y Z के direction, X Y Z is the direction of induce current, X Y Z is the direction of induce current. अब इसका पूरा लॉजिकल एक्सप्लेनेशन समझो तुम, ठीक है। इसका लेफ्ट फेस कैसा है, इसका लेफ्ट फेस है सर क्लॉकवाइज, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज, मतलब नॉर्थ पोल आ जाएगा। और जब नॉर्थ पोल आ गया तो नॉर्थ पोल के आने से क्या होता है कि भाई नॉर्थ पोल बढ़ रहा है बेसिकली, ठीक है। तो नॉर्थ पोल बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या कि जो सामने इंड्यूस होगा ना करंट, वो नॉर्थ पोल को बढ़ने से रोकेगा, मतलब नॉर्थ पोल को अपोज करेगा, ठीक है। साउथ कर दूंगा तो अट्रैक्शन मिल जाएगा ना, तो नॉर्थ पोल को अपोज करने के लिए फिर यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज बनाना पड़ेगा, ठीक है। एंटी क्लॉकवाइज मतलब यहाँ पे आ जाएगा नॉर्थ पोल का इंडक्शन। आया समझ के नहीं? अब देखो इधर नॉर्थ पोल है, उधर साउथ पोल है, लेकिन तुम्हें आंसर कोट करना पड़ता है when you see it from the left hand side, ठीक है। तुम्हें आंसर कोट करना पड़ता है when you see it from the left hand side. अब जरा इस पर फोकस करना, रियोस्टैट की सेटिंग जो है ना उसको चेंज कर रहे हैं, ठीक है। तो रियोस्टैट की सेटिंग को अपन चेंज कैसे कर रहे हैं, हम बेसिकली रियोस्टैट को ऐसे लेफ्ट हैंड साइड में मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो जब तुम रियोस्टैट को लेफ्ट हैंड साइड में मूव करोगे ना, तो इससे रेजिस्टेंस कम हो जाता है और करंट बढ़ जा, बढ़ जाता है, ठीक है। As the rheostat is moved towards left hand side, ठीक है, as the rheostat is moved towards left hand side, तो देयरफॉर करंट is increased, ठीक है। जैसे आपने रियोस्टैट को मूव कर दिया है टुवर्ड्स लेफ्ट हैंड साइड, तो रेजिस्टेंस जो है ना उससे कम हो जाएगा और करंट जो है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। जब करंट इसमें बढ़ जाएगा ना, तो यहाँ पे जरा करंट देखना, इस वाले कॉइल को, इस वाले कॉइल को जब मैं लेफ्ट हैंड साइड से देखूंगा ना भाई, बहुत ही उम्दा चीज है, बहुत ही शानदार जानदार चीज है भाई। देखो यहाँ पे करंट कैसा है, अगर मैं इसको लेफ्ट हैंड साइड से देखूंगा, so this current appears, this current basically appears to be This current basically appears to be anti clockwise. बोलो हाँ कि ना सर, बात तो बिल्कुल सही है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है, करंट बढ़ रहा है ना, तो दिस, दिस साइड, इसका जो नॉर्थ वाला सेक्शन है ये बढ़ना शुरू हो जाएगा, ठीक है। यस सर, यहाँ पे क्या है, एंटी क्लॉकवाइज करंट है, तो एंटी क्लॉकवाइज का मतलब क्या है, जब मैं इसको लेफ्ट में चेक करूंगा ना तो इसका नॉर्थ पोलैरिटी बढ़ना शुरू हो गया, ठीक है भाई। जब इसकी नॉर्थ पोलैरिटी बढ़ना शुरू हो जाएगी तो इस कॉइल के अंदर क्या होगा भाई, जरा गौर करना अच्छे से। जब इसकी नॉर्थ पोलैरिटी बढ़ना शुरू हो जाएगी ना तो यहाँ पे इंड्यूस क्या होगा, उसको अपोज करने वाला, मतलब खुद यहाँ पे नॉर्थ साइड जो है ना ये यहाँ पे नॉर्थ वाला इंड्यूस हो जाएगा, ठीक है भाई। इतना समझ में आ गया क्या? नॉर्थ पोल अगर बढ़ रहा है तो उसको अपोज करना पड़ेगा, ठीक है। तो नॉर्थ और नॉर्थ में रिपल्शन आएगा तभी मिलेगा अपोजिशन, तो यहाँ पे आ जाएगा नॉर्थ पोल का इंडक्शन। अभी इतना समझ में आया क्या? खत्म नहीं करा इसको, अभी खत्म नहीं करा इसको, अभी इतना बस समझ में आया क्या? अभी खत्म नहीं हुआ है, ठीक है। अब मेरी बात सुनते हुए चलना, आपको मैंने क्या कहा था कि ऐसे कॉइल्स में आपको हमेशा आंसर कोट करना पड़ता है from the left hand side, ठीक है। अब जरा गौर करना, देखो भाई साहब इसके राइट में क्या हो रहा है मेरे को उससे मतलब नहीं है। जब मैंने इस वाले कॉइल को, इस रियोस्टेट वाले कॉइल को जब मैंने लेफ्ट से देखा ना तो मेरे को लगा इसमें करंट जो है ना वो एंटी क्लॉकवाइज है, मतलब क्या है, नॉर्थ पोल है। तो भाई अगर यहाँ पे नॉर्थ पोल बढ़ रहा है तो यहाँ पे भी नॉर्थ पोल इंड्यूस हो जाएगा। तो ये वाला जो कॉइल है, ये वाला जो कॉइल है, इसका जो ये वाला फेस है, ध्यान देना, ये रियोस्टेट यहाँ पे रखा है, अब मेरे को उससे मतलब नहीं है, मैं इस वाले कॉइल को रिप्रेजेंट कर रहा हूं इस हाथ से, ठीक है। तो सामने वाले में नॉर्थ पोल क्या है बढ़ने लगा, तो उसको अपोज करने के लिए यहाँ पर भी क्या आएगा, नॉर्थ पोल। यार इसके इस तरफ नॉर्थ पोल है तो पीछे क्या होगा, साउथ पोल। तो मुझे लेफ्ट वाले फेस पे क्या होता है वो रिप्रेजेंट करना पड़ता है, वो एक्सप्रेस करना पड़ता है एज द आंसर। तो अपन यहाँ पे क्या बोल देंगे सर, साउथ पोल का इंडक्शन हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा सर क्लॉकवाइज करंट। बोलो हाँ कि ना? तो यहाँ पे आ जाएगा सर क्लॉकवाइज करंट, यहाँ पे आ जाएगा सर क्लॉकवाइज करंट। तो जो इंडक्शन है वो क्या हो जाएगा, जेड वाई एक्स के हिसाब से, ठीक है। एक्स जेड वाई बोल ले, एक्स जेड वाई बोल ले, देखो एक्स जेड वाई क्लॉकवाइज जाएगा ना, एक्स जेड वाई बोल लेना, ठीक है। तो अपने पास सी वाले का आंसर लिख दिया था अपन ने, और ये आ गया अपने पास डी वाले का आंसर, क्लॉकवाइज करंट आ गया। क्या आप लोग के दिमाग में ये वाली चीज शानदार तरह से बैठ गई है? यस सर, ये वाली चीज शानदार तरह से बैठ गई है। क्लॉकवाइज करंट जाएगा तो क्लॉकवाइज करंट का मतलब क्या बोल देंगे इसको अपन, एक्स जेड वाई बोल देंगे। तो मैं इसमें लिख दूं डी वाले में क्लॉकवाइज करंट, मैं इसमें डी वाले में लिख देता हूं क्लॉकवाइज करंट, ठीक है। डी वाले में अपन ने भर के लिख दिया है क्लॉकवाइज करंट इन, और डायरेक्शन क्या है सर इसका, इसका डायरेक्शन है सर एक्स जेड वाई का, ठीक है, एक्स जेड और वाई का डायरेक्शन है, बढ़िया, एक्स जेड और वाई का डायरेक्शन है, ठीक है। चलो तो अब एक काम करो, एक दफा ना इसको भी जो स्लाइड पे लिखी हुई चीजें एक बार इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। Three two one ready go, super clear and super done हो चुका है सर, बहुत बढ़िया, एक तरफा शानदार, पक्का। अब आ जाओ भाई यहाँ पे इसका ई वाला पार्ट देखना। यहाँ पे क्या करा है ना, जो टैपिंग की है ना इसको जस्ट रिलीज करा है, ठीक है। अगर टैपिंग की को रिलीज करा है इसका मतलब करंट इज बेसिकली डिक्रीजिंग, ठीक है। टैपिंग की को रिलीज करा है इसका मतलब करंट इज बेसिकली क्या है, डिक्रीजिंग है। टैपिंग की को जस्ट रिलीज करा है इसका मतलब करंट जो है ना वो डिक्रीज हो रहा है। अब जरा गौर करते हुए चलना अच्छे से, देखो भाई ये गया ऐसे करके तो ऐसे वाउंडिंग हो गई है, ठीक है। अगर आप इसमें पूरा परसेप्शन क्लियर करते हुए चलेंगे ना अपना, देखना करंट ऐसे, ये वायर ऐसे गया, उसके बाद फिर वो वायर ना इस कॉइल के पीछे चला गया, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे। भाई मेरे को सामने से दिखने में तो लग रहा है कि एंटी क्लॉकवाइज है, क्या दिख रहा है सर? एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो जब एंटी क्लॉकवाइज है मतलब यहाँ पे नॉर्थ पोल टाइप दिखाई देगा, ठीक है। जब यहाँ पर भी देखूंगा तो उसमें भी मेरे को नॉर्थ पोल टाइप ही दिखाई देगा, लेकिन राइट साइड से कैसा दिखाई देगा मेरे को? साउथ पोल। बोलो हाँ कि ना, जल्दी बोलो हाँ कि ना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है सर, करंट डिक्रीज हो रहा है, करंट ऐसे उचक के चला गया ऐसे अंदर, ठीक है। तो ऐसे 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 जा रहा है, मतलब एंटी क्लॉकवाइज, तो नॉर्थ पोल। तो अगर इस ये वाला फेस नॉर्थ पोल है तो ये इसका जो ये वाला फेस है वो क्या हो जाएगा सर? साउथ पोल हो जाएगा। तो ये साउथ पोल जो है ना सर वो डिक्रीज कर रहा है, ये साउथ पोल जो है ना सर वो डिक्रीज कर रहा है। तो अब ये डिक्रीजिंग साउथ पोल था, तो डिक्रीजिंग, ये साउथ पोल डिक्रीजिंग है, मैं इसमें लिख दूं, यहां पे लिख दूं कि ये जो साउथ पोल बन रहा है, this is the decreasing south pole, this is the decreasing south pole. अब ये सर डिक्रीजिंग साउथ पोल का बेसिकली मतलब क्या होता है आपको पता है? डिक्रीजिंग साउथ पोल का बेसिकली मतलब ऐसा है कि मान ले इस वाले सेटअप को ना इस वाले कॉइल से दूर लेके जा रहे हैं, ठीक है। अगर इंक्रीजिंग साउथ पोल होता है इसका मतलब क्या होता है कि इस वाले सेटअप को इस वाले कॉइल के पास लेकर के आ रहे हैं, लेकिन हम जानते हैं करंट डिक्रीज हो रहा है तो इसमें जो साउथ पोल था ना वो भी डिक्रीज हो रहा है। अगर साउथ पोल सर डिक्रीज हो रहा है, अगर साउथ पोल सर डिक्रीज हो रहा है तो इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि एज if आप इस वाले कॉइल को ना इस वाले कॉइल से दूर लेकर के जा रहे हो। अब जस्ट इमेजिन करना, रुकना, अगर ये साउथ पोल वाला दूर जा रहा है, अगर ये साउथ पोल वाला दूर जा रहा है तो यहां पे पोलैरिटी ऐसे इंड्यूस होगी कि वो साउथ पोल को दूर जाने देगा नहीं। यहां पर पोलैरिटी ऐसे इंड्यूस होगी कि वो साउथ पोल को दूर जाने देगा नहीं, अट्रैक्ट करेगा, मतलब क्या बना करके नॉर्थ पोल, ठीक है। और जब नॉर्थ पोल बना करके, नॉर्थ पोल बना करके इसको सेटअप पूरा बनेगा इसका, जब इसको नॉर्थ पोल बना करके अट्रैक्ट करेगा ना तो नॉर्थ पोल का मतलब क्या है कि करंट सर ऐसे गया। अब ध्यान देना, नॉर्थ पोल का मतलब है सर करंट ना ऐसे गया है, नॉर्थ पोल का मतलब है सर करंट ऐसे गया है। क्या तुम ये समझ रहे हो मेरी बात को? नॉर्थ पोल का मतलब क्या है कि सर करंट ना ऐसे चला गया है, फिर ऐसे यहां से घूम के फिर ऐसे आ गया, ठीक है, फिर चला गया इसके अंदर, फिर यहां से घूम के ऐसे आ गया, फिर चला गया इसके अंदर, फिर यहां से घूम के ऐसे आ गया, ठीक है। तो हर कॉइल में ऐसा हो रहा है, मतलब हर कॉइल में ऐसा ही हो रहा है। तो अगर आप इसमें चेक करें तो बेसिकली एक्स टू वाई तो मूव कर रहा है करंट। अगर आप इसमें चेक करें तो बेसिकली जो इंड्यूस करंट है उसके डायरेक्शन क्या हो जाएगी sir, X to Y direction में, ठीक है। तो आप इसको लिख देंगे ई वाले केस में कि current is from X to Y वाला डायरेक्शन, ठीक है। तो जो एक्स टू वाई है ये पॉइंट नंबर ई के अंदर आ रहा है। क्या आप लोग के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया? क्या आप लोग के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया? यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है, ठीक है।
एफ वाला पॉइंट देख लो, current is decreasing at a steady rate, ठीक है। अब इस वाले लूप से क्या होगा भाई, एक बात समझते हुए चलना, इसके साथ में कोई फ्लक्स एसोसिएटेड है ही नहीं, ठीक है, बिकॉज सारी की सारी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है ना, सारी की सारी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है ना, वो प-, ये वो इस पेपर को या वो इस लूप को पेनिट्रेट करके नहीं पास कर रही है, इस लूप के ऊपर से पास कर रही है, ठीक है। तो सारी की सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस प्लेन में ही लाई कर रही हैं, तो देयरफॉर ये, ये सर्कुलर लूप के प्लेन में ही लाई कर रही है, देयरफॉर यहाँ पे कोई भी फ्लक्स एसोसिएटेड ही नहीं है, तो फ्लक्स में कोई चेंज ही नहीं है। अगर फ्लक्स में कोई चेंज ही नहीं होगा तो इंड्यूस करंट जीरो हो जाएगा। यार फ्लक्स का मतलब क्या होता है कि कितनी number of magnetic field lines किसी गिवन सरफेस एरिया को पेनिट्रेट कर गई, चमका नम, कितनी number of magnetic field lines जो है, कितनी number of magnetic field lines जो है वो किसी गिवन सरफेस एरिया को पेनिट्रेट कर गई, उसे अपन कहते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स। उसे अपन क्या कहते हैं सर, मैग्नेटिक फ्लक्स, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि सारी मैं देखो ये मेरे पास करंट कैरिंग वायर है तो ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, तो सारी मैग्नेटिक फील्ड इस प्लेन में ही लाई करेंगी। क्या बोला मैंने कि सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है वो इस प्लेन में ही लाई करेंगी, तो इस प्लेन के परपेंडिकुलर कुछ नहीं है, सब इस प्लेन के अं-, इस प्लेन पे ही लाई कर रहा है। और अगर इसी प्लेन पे लाई करेगा, अगर सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है, अगर सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसी प्लेन पर लाई करेंगी ना, तो फ्लक्स में कोई भी चेंज नहीं है। अगर फ्लक्स में कोई भी चेंज नहीं है मतलब ईएमएफ इंड्यूस यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है। तो इसका जो एफ वाला पार्ट है वो क्या है, इसका जो एफ वाला पार्ट है वो क्या है, वो अपन लिख देंगे कि all the magnetic field lines, इसमें अपन क्या लिख देंगे कि all the magnetic field lines, all the magnetic field lines lies on the plane of the paper, lies on the plane of the paper, all the magnetic field lines lies on the plane of the paper या plane of the coil, plane of the loop लिख देता हूं ना, वो पेपर थोड़ी लूप है, lies on the plane of the loop, therefore no change in magnetic flux is associated, ठीक है, therefore no change in magnetic flux is associated with the loop, therefore no change in magnetic flux is associated with the loop, therefore no change in magnetic flux is associated with the loop, because of which there is no induced current, जिसकी वजह से कोई भी करंट इंड्यूस नहीं होगा, because of which there is no induced current, because of which there is no induced current, कोई भी इंड्यूस्ड करंट नहीं है, because of which there is no induced current, ठीक है। क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? यस सर, अपने दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है। तो एक काम करना, अगर तुम्हें इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो बिल्कुल ले लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर तुम्हें इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो बिल्कुल ले लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। It's as simple as that. 3 2 1 ready go, super clear and super done हो चुका है सर, ठीक है। लेकिन ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है सर। अब उसके बाद फिर ये एक पूरा complete answer A B C D E F का ये रहा अपने पास में पूरा कंप्लीट आंसर, ठीक है। जल्दी इसका एक तरफा तरह से स्क्रीनशॉट ले लो। 3 2 1 ready go, super clear and super done हो चुका है सर, ठीक है। चलो आगे बढ़ा जाए।
अब आते हैं अपन ये क्वेश्चन नंबर टू के ऊपर, ठीक है। यूज करना है Lenz law to determine the direction of induced current in the situations described by the figure, ठीक है। भाई ये जो इसका पहला वाला पॉइंट है ना, जरा इसको देखना, इसका जो पहला वाला पॉइंट है ना इसको देखना, ये क्या बोल रहे हैं, a wire of irregular shape turning into a circular shape, ठीक है। एक वायर है जो इरेगुलर शेप का है, ये वाला वायर जो है ना, ये वाला वायर जो है वो इरेगुलर शेप का वायर है, ठीक है। और ये ना टर्न हो रहा है इनटू अ सर्कुलर शेप। मेरे ख्याल से इसमें आप लोग को थोड़ा सा लाइट दिख रहा होगा। ये जो अपने पास इरेगुलर शेप का वायर है ना, this is basically turning into a circular shape, ठीक है। तो सर्कुलर शेप आप ये जरा देखें इसको अच्छे से, ठीक है। ये सर्कुलर शेप में इसको टर्न करने का पूरा ट्राई किया जा रहा है, ठीक है। समहाउ ये टर्न हो रहा होगा, अपने आप को टर्न कर रहा होगा ये सर्कुलर शेप में। आप समझ पा रहे हैं इस पूरी बात को? यस सर, ठीक है। भाई देखिए क्या होता है, जब ऐसा कुछ होगा ना तो उसमें एरिया इंक्रीज हो रहा है। ये वाले केस में क्या बोलूंगा कि जब ये टर्न हो रहा है इरेगुलर शेप जो है ना उसका देखो एरिया क्या है, छोटा एरिया, और जब ये टर्न हो रहा है सर्कल में उसका एरिया इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो in turning area is increasing, area जो है ना वो बेसिकली इंक्रीज हो रहा है। अगर फ्लक्स की आप बात करेंगे तो फ्लक्स का फॉर्मूला होता है बी ए कॉस थीटा, ठीक है। तो बेसिकली थीटा सेम है, बी बी का मतलब होता है एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। यहां पर पहले से ऑलरेडी अप्लाइड है क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड, यहां पर पहले से ऑलरेडी अप्लाइड है क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। तो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड चेंज नहीं हो रही है सर, तो यहाँ पे जो एरिया है ना बस वो बड़ा हो रहा है, और जब एरिया बड़ा होगा तो फ्लक्स इंक्रीज होगा, area is increasing therefore flux is also increasing. और जब फ्लक्स इंक्रीज होगा, देखो एरिया इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब क्या है कि फ्लक्स इंक्रीज हो रहा है, एरिया इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब क्या है कि फ्लक्स जो है वो इंक्रीज हो रहा है। और जब फ्लक्स यहाँ पे इंक्रीज होगा तो आप जानते हैं कि इंड्यूस्ड ईएमएफ की पोलैरिटी ऐसी होती है, फिर से बोल देता हूं, आप जानते हैं कि इंड्यूस्ड ईएमएफ की पोलैरिटी ऐसे होती है कि वो किसी भी तरह के चेंज इन फ्लक्स को अपोज करता है। अगर फ्लक्स यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है तो इसका मतलब यहाँ पे आप कुछ ना कुछ तो ऐसा मान लीजिए, अगर फ्लक्स यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है ना तो आप ऐसा मान लीजिए कि इंक्रीज इन फ्लक्स को अपोज करना है। अब ये फ्लक्स जो इंक्रीज हो रहा है मतलब क्रॉस मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो इंक्रीज हो रहा है, तो फिर आपको ये समझना है कि भैया अगर अंदर की तरफ मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ रही है, इसको रोकना है तो आप बाहर की तरफ फ्लक्स मारो। आया समझ के नहीं आया? जब मैग्नेटिक, जब मैंने क्या बोला, एरिया बढ़ गया तो फ्लक्स बढ़ गया, तो फ्लक्स बढ़ गया मतलब कैसा फ्लक्स बढ़ गया, अंदर जाने वाला कि बाहर आने वाला? अरे सर पहले से गिवन है कि क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड है यार, ठीक है, पहले से गिवन है क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड है, इसका मतलब क्या कि अंदर जाने वाला फ्लक्स बढ़ गया। अब अगर अंदर जाने वाले फ्लक्स को बढ़ने से रोकना है, अब अगर अंदर जाने वाले फ्लक्स को बढ़ने से रोकना है तो थोड़ा सा फ्लक्स बाहर फेंको। तो सर बाहर फ्लक्स कब आएगा? जब एंटी क्लॉकवाइज करंट होगा, नॉर्थ पोल ना रे। बाहर फ्लक्स कब आएगा? जब एंटी क्लॉकवाइज करंट होगा, क्योंकि बाहर फ्लक्स का आना मतलब डॉट मैग्नेटिक फील्ड का डेवलपमेंट वो कि नॉर्थ पोल के साथ होता है, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे therefore current should be anti clockwise, ठीक है। तो area is increasing, flux is increasing, तो therefore induced current should be Induced current should be anti clockwise. Induced current का डायरेक्शन क्या हो जाएगा सर? Anti clockwise. अब ये एंटी क्लॉकवाइज का मतलब क्या हो जाएगा? A D C B A, A D C B A, ठीक है। ये वाला फंडा क्लियर हो गया? यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया, ठीक है। अब जरा दूसरे वाले पे आते हैं। तो दूसरे वाले में क्या हो रहा है सर? दूसरे वाले में सर ये हो रहा है कि यहाँ पे अगर आप गौर करेंगे ना तो यहाँ पे बेसिकली क्या हो रहा है कि एक सर्कुलर करंट, एक सर्कुलर लूप था, उसका एरिया ना एक ऐसे रॉड के शेप में, एक स्ट्रिप के शेप में जो है वो कन्वर्ट हो रहा है। तो इससे उसका एरिया डिक्रीज हो रहा है, इससे उसका एरिया डिक्रीज हो रहा है, तो एरिया इज डिक्रीजिंग। यहाँ पे क्या हो गया sir? Area is basically decreasing, ठीक है। तो अगर एरिया यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है तो मतलब मैग्नेटिक फ्लक्स भी डिक्रीज हो रहा है। अगर एरिया यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है तो मैग्नेटिक फ्लक्स भी डिक्रीज हो रहा है। अब आप जानते हैं कि आउटवर्ड मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो डिक्रीज हो रहा है, तो अगर एरिया डिक्रीज होगा तो therefore outward flux is decreasing, ठीक है। अगर एरिया डिक्रीज हो रहा है तो outward magnetic flux is decreasing. अगर एरिया कम हो रहा है इसका मतलब क्या है कि आउटवर्ड मैग्नेटिक फ्लक्स जो है ना वो भी डिक्रीज हो रहा है। अब आप समझे मेरी एक बात को अच्छे से, ठीक है। अगर आउटवर्ड मैग्नेटिक डॉट है ना भाई, देखो यहाँ पे क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड थी, यहाँ पे डॉट मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है। तो जब आउटवर्ड मैग्नेटिक फ्लक्स डिक्रीज हो रहा है तो फिर आप उसको बढ़ाना चाहेंगे, तो भाई आउटवर्ड मैग्नेटिक फ्लक्स को बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा, और ज्यादा आउटवर्ड फ्लक्स दे दो, ठीक है। तो therefore more outward flux, therefore more outward flux मतलब dot magnetic flux is required, ठीक है। एंड देयरफॉर भाई ये, अ, आउटवर्ड फ्लक्स मतलब कैसा आएगा, फिर से नॉर्थ पोल आएगा, ठीक है। तो therefore, therefore anti clockwise current is again induced, therefore यहां पर भी anti clockwise current is induced, ठीक है। Therefore anti clockwise current is induced, therefore again anti clockwise current is induced, ठीक है। और एंटी क्लॉकवाइज करंट का मतलब क्या होता है सर, डायरेक्शन क्या है? एंटी क्लॉकवाइज करंट का मतलब क्या है, डायरेक्शन क्या है? A D C B A, क्या डायरेक्शन है? A D C B A. Therefore A D C B A is the direction of induced current. क्या आप लोग इस बात से वाकिफ हैं? Is the direction of induced current. क्या आप लोग को अब ये वाली बात बहुत ही शानदार जानदार तरह से समझ में आ गई है क्या? क्या आप लोग को अब ये वाली बात बहुत ही शानदार जानदार तरह से समझ में आ गई? अगर आ गई है तो जल्दी आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर अपन कहानी में आगे बढ़ने वाले हैं। जल्दी करना, 3 2 1 ready go, super clear and super done. ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? यस सर, पूरा क्लियर है। अब आपको लेकर के आते हैं इसके क्वेश्चन नंबर 3 के ऊपर, जल्दी देख लो, उसके बाद फिर अपन इसको सॉल्व करने वाले हैं।
ठीक है, बढ़िया, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है। यस सर, ठीक है। अब देख लो भाई, a long solenoid with 15 turns per centimetre, ठीक है, एक सेंटीमीटर पे यहाँ पे 15 टर्न्स है भाई, देख लिया जाए एक सेंटीमीटर पे यहाँ पे इन टोटल है 15 टर्न्स, ठीक है। हमें निकालना पड़ता है number of turns per unit length, इसका मतलब एक मीटर पे कितने टर्न्स होंगे। तो अगर एक मीटर की बात की जाए मतलब 100 सेंटीमीटर, ठीक है, तो अगर एक सेंटीमीटर पे 15 टर्न्स हैं तो 100 सेंटीमीटर पे कितने टर्न्स होंगे सर, 1500 टर्न्स होंगे, ठीक है। तो therefore number of turns per unit length, ठीक है, इसका मतलब क्या हो गया कि number of turns per unit length, इसका मतलब क्या हो गया कि number of turns per unit length N, छोटा वाला एन, इसकी वैल्यू कितनी हो गई है सर, 1500 हो चुकी है, ठीक है। यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है सर, बिल्कुल क्लियर है। उसके बाद क्या होता है कि has a small loop area, दो सेंटीमीटर स्क्वायर का एरिया, ठीक है। तो पहली बात तो एन की वैल्यू आ चुकी है सर, एन की वैल्यू आ चुकी है। उसके बाद क्या है सर, एरिया जो है ना, एरिया हो चुका है अपने पास क्या है सर, दो सेंटीमीटर स्क्वायर का, तो अपन लिख देते हैं एरिया is to, उसके बाद सेंटी का स्क्वायर करेंगे मतलब 10 की पावर माइनस दो का स्क्वायर करेंगे माइनस चार, तो ये एरिया आ जाएगा टू सेंटीमीटर स्क्वायर का। उसके बाद क्या हो रहा है यहाँ पे कि if the current carried by the solenoid changes steadily from two ampere to four ampere, ठीक है, इसका मतलब यहाँ पे चेंज इन करंट जो है ना वो देखो क्या होता है, टू से फोर गया मतलब फाइनल माइनस इनिशियल, मतलब फोर माइनस जीरो करेंगे तो अच्छा फोर माइनस क्या करेंगे सर, टू करेंगे, तो इनिशियल से फाइनल, तो फाइनल था चार, इनिशियल था दो, तो चार माइनस दो करेंगे तो अपने पास में करंट कितना आ जाएगा सर, दो एम्पियर आ जाएगा। कोई दिक्कत वाली बात है क्या? नहीं सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब इस चेंज इन करंट को प्रोड्यूस करने में समय कितना लगा सर, 0.1 सेकेंड लग गए, तो dt की वैल्यू कितनी हो जाएगी अपने पास में सर, 0 पॉइंट कितना हो जाएगा सर, 1 सेकेंड। बहुत बढ़िया, 0.1 second is the small amount of time, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे क्या पूछा गया, what is the induced EMF in the loop while the current is changing, what is the induced EMF, ठीक है। तो अब जरा एक बहुत ही शानदार सी बात पे फोकस करते हुए चलना कि इंड्यूस्ड ईएमएफ जो होता है ना वो बेसिकली क्या होता है तुम्हारे पास में minus d phi by d t. क्या आप लोग को ये वाली बात समझ में आ रही है सर? बिल्कुल समझ में आ रही है, ठीक है। तो अगर मैं सिर्फ इसका मैग्नीट्यूड निकालना चाहूँ, अगर मैं what is the induced EMF, अगर मैं सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात कर लेता हूँ तो मेरे पास क्या हो जाएगा, rate of change of magnetic flux, ठीक है। मेरे पास इंड्यूस्ड ईएमएफ के तौर पे क्या फॉर्मूला आएगा, rate of change of magnetic flux, this is all in accordance with Faraday's law, ठीक है। ये सब कुछ है only in accordance with the Faraday's law. क्या आप लोग के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर चल रहा है? यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर चल रहा है, ठीक है। अगर मैं इसके मैग्नीट्यूड की बात करूंगा तो अपने पास क्या हो जाएगा, माइनस नहीं आएगा बस, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करता हूं मैग्नीट्यूड ऑफ ईएमएफ इंड्यूस की, ठीक है, कितना इंड्यूस्ड ईएमएफ है, अगर मैं इसके मैग्नीट्यूड की बात करता हूं तो therefore induced EMF is equal to क्या हो जाएगा, डिफरेंशिएशन ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स, ठीक है। अब मैग्नेटिक फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है sir, B into A into cos theta, ठीक है, मतलब बी ए होता है बेसिकली। तो यहाँ पे अपने पास बी इंटू ए आ जाएगा, ठीक है। अब जरा गौर करते हुए चलना अच्छे से। देखो भाई साहब डिफरेंशिएशन, अच्छा बी को अपन खोल सकते हैं मुन्नी वाले फॉर्मूले में, mu naught times N I में खोल लेंगे और ए तो अपने पास बाहर आ ही जाएगा। यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है सर, यहाँ तक का फंडा पूरा शानदार तरह से क्लियर है। एक चीज मेरे को समझ में आ गई, D I by D T का टर्म तो बनेगा भाई साहब, ठीक है, D I by D T का टर्म तो बनेगा। तो एक काम करते हैं, म्यू नॉट ए को अपन बाहर रखते हैं, ठीक है, और एन को अपन बाहर रखते हैं, म्यू नॉट एन ए को अपन बाहर रखते हैं और यहाँ पे अपन लपेट देंगे किसको sir, D I by D T को, ठीक है। अब एक काम करो, म्यू नॉट की वैल्यू क्या होती है sir, four pi ten to the power minus seven, ठीक है। म्यू नॉट क्या होगा सर, चार पाई दस की पावर माइनस सात, ये अपने पास में क्या हो जाएगा, म्यू नॉट हो जाएगा। उसके बाद एरिया मालूम था क्या सर, एरिया गिवन था अपने पास two ten to the power minus four के बराबर, ठीक है। तो area was two into ten to the power minus four, ये पूरा स्टेप समझ में आ गया। उसके बाद एन कितना आ गया सर, एक सौ, अच्छा पंद्रह सौ आ गया है क्या जी सर, पंद्रह टर्न्स थे एक सेंटीमीटर पे, तो सौ सेंटीमीटर मतलब एक मीटर पे अपने पास पंद्रह सौ डेढ़ हजार टर्न्स हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद D I by D T, तो सर डी आई कितना अपने पास, ये सर अपने पास टू एम्पियर है, और डी टी कितना अपने पास में सर जीरो पॉइंट वन सेकेंड्स है, तो जीरो पॉइंट वन हो गया, ठीक है। जैसे आप इसको फर्दर पूरा सॉल्व करेंगे ना, तो आपके पास जो इंड्यूस्ड ईएमएफ की वैल्यू है वो approximately seven point five ten to the power minus six volt के आसपास आ जाएगी। एक बार कैलकुलेट करके प्लीज चेक कर लेना। बाकी मेरा मेन मकसद क्या था कि आपको यहां तक मैं पहुंचा दूं, इसके बाद तो बेसिक कैलकुलेशन है। क्या आप लोग के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया? यस सर, ये वाला फंडा अपने दिमाग में पूरा क्लियर हो गया। सेवन पॉइंट फाइव दस की पावर माइनस छह तक का आंसर अपना आ जाना चाहिए, ठीक है, क्लियर? यस सर क्लियर। चलो आगे बढ़े, अब आपको लेके आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर। अ रेक्टेंगुलर वायर लूप जिसका साइड है आठ सेंटीमीटर और दो centimetre with a small cut, एक छोटा सा कट है, is moving out of a region of uniform magnetic field, ठीक है, is moving out of a region of uniform magnetic field जिसका मैग्नीट्यूड है zero point three tesla, directed normal to the loop, loop के एकदम परपेंडिकुलर है। What is the EMF induced, what is the EMF developed across the cut if the, अच्छा यहाँ पे करंट की बात तो कर भी नहीं सकता, क्यों? बिकॉज अगर एक कट ओपन है वहां से, मतलब लूप पूरा क्लोज नहीं है, और जब लूप पूरा क्लोज नहीं है तो फिर करंट वहां पे नहीं आ सकता, just because of that very small cut, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, what is the EMF developed across the cut if the velocity of the loop is one centimetre per second, अगर लूप की वेलोसिटी है one centimetre per second in a direction normal to the longer side, ठीक है, एक ऐसे डायरेक्शन में है which is normal to the longer side. क्या आप लोग के दिमाग में ये वाला फंडा क्लियर हो गया? ठीक है, तो पहले वाले केस में हम लूप को मूव करवाएंगे in a direction perpendicular to the longer side, और दूसरे वाले केस में लूप को हम मूव करवाएंगे in the direction perpendicular to the shorter side of the loop, ठीक है। और how long does the induced voltage last in each case, ठीक है। तो पहले अपन केस वन की बात कर लेते हैं, ठीक है, पहले अपन केस वन की बात कर लेते हैं। अब जरा फोकस करना मेरी बातों पे अच्छे से, क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड तो लेके चलना पड़ेगा, ठीक है। केस वन की बात कर लेते हैं, क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड तो अपन लेकर के चल देंगे, कोई दिक्कत नहीं है सर इसमें। फिर तुमको मैं केस टू भी करवा दूंगा इतने ही प्यार से, ठीक है। तो पहले केस वन देख लो भाई साहब, केस वन में क्या हो रहा है कि अपन ना पहले अपन एक लूप बनाते हैं, ठीक है, व्हाइट कलर से बनाते हैं, ठीक है सर। ये अपन ने एक लूप बना दिया। अब बेसिकली क्या हो रहा है ना इसमें, मेरी बात तुम समझते हुए चलना, ये दो सेंटीमीटर है, ये आठ सेंटीमीटर है, आया समझ के नहीं आया? इसको ऐसे देख लो, इसको दरअसल ऐसे देख लो, ये तुमको बेटर समझ में आएगा। तो ये जो इसकी है ना साइड, ये दो सेंटीमीटर है, ये साइड इसकी कितनी है, आठ सेंटीमीटर के बराबर है। अब क्या हो रहा है कि यहाँ पे एक स्मॉल कट था, ठीक है, यहाँ पर एक स्मॉल कट है, तो अपन ने यहाँ पे चल एक कट ले लिया। तो ये क्या है, करंट वगैरह फिर उसमें इंड्यूस तो नहीं हो सकता, नहीं सर, करंट तो इंड्यूस नहीं होगा इसके अंदर, सिर्फ वोल्टेज ही इसके अंदर इंड्यूस होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या क्या चीज़ हो रही है भाई, पहली बात तो ये है कि इसमें अपन ना क्या कर रहे हैं, इसको मूव करवा रहे हैं, डायरेक्शन नॉर्मल है, अ, टू दी लॉन्गर साइड, तो ये रहा अपने पास लॉन्गर साइड, ठीक है। तो अपन इस तरफ इसको मूव करवाए जा रहे हैं, बोलो हाँ कि ना, अपन इस तरफ इसको मूव करवा रहे हैं। तो पहले वाले केस में क्या पूछा है, पहले तो निकालना है कि इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होगा और उसके बाद कितने सेकंड्स तक वो जो वोल्टेज है वो लास्ट करेगा, ठीक है। तो भाई एक बात समझते हुए चलना, गिवन डेटा अपन लिख लें क्या, आठ सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर की बात चल रही है, ठीक है। तो ये जो हिस्सा है अपने पास सर, ये हिस्से को अपन मान लेते हैं कितना सर, दो सेंटीमीटर। इस वाले हिस्से को मान लेते हैं अपन कितना सर, दो सेंटीमीटर। और ये वाला जो हिस्सा है ना सर, इसको अपन मान के चल देते हैं आठ सेंटीमीटर, ठीक है। तो पहले ये जो सेक्शन है वो पूरा यहाँ पे आता होगा, ठीक है, एरिया जीरो के बराबर। फिर अपन इसको साइड करके यहाँ तक ले गए दो सेंटीमीटर, तो यहाँ पे एक एरिया में चेंज आ गया, फ्लक्स में चेंज आ गया और ईएमएफ इंड्यूस हो गया, ठीक है। तो पहले अच्छा गिवन चीजें क्या क्या हैं, और यहाँ पे आठ और तीन तो लिख लिया अपन ने। उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन है सर जीरो पॉइंट थ्री और वेलोसिटी कितनी है सर, वन सेंटीमीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन है sir zero point three tesla, magnetic field का इंडक्शन है सर जीरो पॉइंट थ्री टेस्ला और वेलोसिटी अपने पास में कितनी, वन सेंटीमीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो वन सेंटी का मतलब क्या होगा सर, दस की पावर माइनस दो और दस की पावर माइनस दो मीटर पर सेकेंड, ठीक है। क्या ये बी और वी का फंडा समझ में आ गया सर? बिल्कुल समझ में आ गया, ठीक है। अब एक काम करते हैं अपन इंड्यूस्ड ईएमएफ निकालते हैं। तो यार इंड्यूस्ड ईएमएफ निकालने के लिए आप एब्सोल्युटली बी एल वी का फंडा जो है वो यूज कर सकते हो। और याद रखना कि यहाँ पे जो एल होता है ना वो होता है length of the slider. L क्या होता है sir, length of the slider होता है। तो अपने पास बी कितना आ चुका है सर, बी अपने पास में आ चुका है सर जीरो पॉइंट थ्री टेस्ला, ठीक है। उसके बाद what is the length of the slider in this particular case, ठीक है भाई इस वाले सेक्शन को तुम स्लाइड करवा रहे हो तो इसकी लेंथ हो जाएगी लेंथ ऑफ द स्लाइडर जो कि है सर आठ सेंटीमीटर, ठीक है, जो कि क्या है सर आठ सेंटीमीटर है। And what is the velocity, velocity came as ten to the power minus two metre per second, ठीक है। तो ये अपने पास में कितना आ जाएगा सर, ये अपने पास में आ जाएगा टू पॉइंट फोर, ठीक है।
और टेन टू द पावर क्या हो जाएगा सर, माइनस फोर। तो two point four ten to the power minus four, this is the EMF induced in the पहला वाला केस, ठीक है। क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा क्लियर है? यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर है, ठीक है। अब उसके बाद ये पूछा गया है कि कितने समय तक ये वोल्टेज जो है ना वो लास्ट करेगा, कितने समय तक ये वोल्टेज जो है वो बना रहेगा। तो अपन एक काम करें, इसमें मेरी बात सुनना, नाउ कितने समय तक ये वोल्टेज जो है वो बना रहेगा। तो टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, मतलब बेसिकली टाइम निकालना है, तो टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो कितना डिस्टेंस आपने मूव करवा दिया स्लाइडर को अपॉन किस स्पीड से आपने मूव करवाया है, ठीक है। अब एक बात सुनना, कितना डिस्टेंस तुमने मूव करवाया भाई, स्लाइडर ना पहले यहाँ पे था, ठीक है, अब इसको मूव करवा के अपन <coughs> दो सेंटीमीटर आगे लेके चले गए, ठीक है। तो ये अपने पास कितना हो जाएगा sir, two centimetre. And what is the speed of the slider sir, ये ten to the power minus two था, निपटा दो, सिर्फ दो बचेगा। इसका मतलब समय कितना आ जाएगा भाई यहाँ पे, इसका मतलब टाइम यहाँ पे कितना आ जाएगा सर, दो सेकेंड्स का समय। इसका मतलब समय कितना आ जाएगा सर यहाँ पे, दो सेकेंड्स का समय आ जाएगा। क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर है, ठीक है। ये अपने पास केस वन था, this was just the case one, ठीक है। अब करते हैं अपन इसमें केस टू पे काम। अब इसमें क्या करेंगे अपन कि यहाँ पे वेलोसिटी ऑफ द लूप ये था। अच्छा, अब इसको अपन ऐसे डायरेक्शन में लेके जा रहे हैं which is normal to the shorter side of the loop, ठीक है। शॉर्टर साइड की तरफ लेके जाएँगे, इसका मतलब ये हो जाएगा। अब इसको ना जो स्लाइडर पहले अपन यहाँ लॉन्गर साइड ले गए थे ना, अब ले जाएँगे शॉर्टर साइड, मतलब दो सेंटीमीटर, तो उस तरफ लेकर के जाएँगे स्लाइडर को। तो पहले एक काम करो, इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर मैं आपको केस नंबर टू के ऊपर भी लेकर के आता हूँ। आ गया समझ में? Three two one ready go, super clear and super done हो चुका है सर, ठीक है। चले अब एक काम करता हूं, इसको निपटाता हूं, गिवन डेटा को रखना पड़ेगा। बस यहाँ पे जो अपने पास ये स्लाइडर है ना, इसका थोड़ा सा डायरेक्शन जो है वो चेंज करना पड़ेगा बस, और कुछ है नहीं इसके अंदर, ठीक है। आया समझ के नहीं? तो या, ये दो सेंटीमीटर है ही, ये आठ सेंटीमीटर है ही, लेकिन बस अब स्लाइडर को ना अपन ऊपर की तरफ मूव करवाएँगे, ठीक है। अब जो ये स्लाइडर है ना भाई साहब, ये स्लाइडर ऐसे ऊपर की तरफ मूव करवाएँगे, this is going to be the shorter side का परपेंडिकुलर डायरेक्शन, ठीक है। चलो भाई, तो अब यहाँ पे आप ईएमएफ इंड्यूस निकाल लेते हैं अपन। तो इंड्यूस्ड ईएमएफ का फॉर्मूला क्या होता है sir, B into L into V, ठीक है। What is the external magnetic field का इंडक्शन, जीरो पॉइंट थ्री। अच्छा, इस दफा ना अब अगर मैं इस वाले साइड को ऊपर नीचे मूव, देखो भाई ये स्लाइडर पहले नीचे रहा होगा एरिया जीरो, उसके बाद मैं इसको ऊपर ले गया आठ सेंटीमीटर तक, तो एरिया बढ़ गया, फ्लक्स बढ़ गया, फ्लक्स में चेंज आ गया, ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा, लेकिन करंट अभी भी इंड्यूस नहीं होगा, बिकॉज करंट को इंड्यूस करवाने के लिए ये कट को पहले भरना पड़ेगा। आया समझ के नहीं? कट था ओपन सर्किट, कोई करंट इंड्यूस नहीं है, लेकिन वोल्टेज तो है, ठीक है। तो बी हो चुका है। अब now this is going to be the length of the slider, तो ये लेंथ कितनी है सर इसकी, टू सेंटीमीटर के बराबर, ठीक है। तो टू सेंटीमीटर मतलब दो दस की पावर माइनस दो, ठीक है। बी एल हो गया। और वेलोसिटी कितनी है सर इसकी, velocity again ten to the power minus two है, ठीक है। तो जैसे अपन यहाँ पे इंड्यूस ईएमएफ निकालेंगे ना, तो जीरो पॉइंट सिक्स दस की पावर माइनस चार वोल्ट आ जाएगा।
इतना बता दो, क्या आप लोग के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? यस सर, 0.6 10 की पावर माइनस चार तो आ ही जाएगा। अब उसके बाद फिर आपको निकालना है कि कितना समय लगा, कितने समय तक मोशन होता रहा, तो टाइम आपको निकालना है। तो आप जी जानते हैं कि टाइम का फॉर्मूला क्या होता है सर, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। तो डिस्टेंस मूव्ड, जितना डिस्टेंस स्लाइडर ने मूव करा, अपॉन नीचे क्या हो जाएगा, स्पीड ऑफ द स्लाइडर या वेलोसिटी ऑफ द स्लाइडर, ठीक है, स्पीड ऑफ द स्लाइडर या फिर वेलोसिटी ऑफ द स्लाइडर। अब जरा मेरी बातों पे अच्छे से गौर करते हुए चलेंगे, कितना डिस्टेंस मूव करना पड़ेगा सर, ये स्लाइडर पहले नीचे था, ठीक है, जीरो मतलब एरिया वाज जीरो, उसके बाद स्लाइडर को अपन 8 सेंटीमीटर ऊपर लेकर के आ गए, तो यहाँ पे डिस्टेंस मूव हो चुका है सर 8 सेंटीमीटर। नीचे क्या आएगा sir, speed of the slider आएगा, ठीक है। Now what is going to be the speed of the slider, 10 to the power minus two seconds. तो यहाँ पे अपन कर देंगे सर 10 की पावर माइनस दो सेकेंड, और उसके बाद जो टाइम है ना वो आ जाएगा अपने पास में सिर्फ और सिर्फ 8 सेकेंड्स के बराबर, ठीक है। अपने पास में टाइम क्या आ जाएगा सर, अपने पास में टाइम आ जाएगा सर 8 सेकेंड के बराबर। तो मैं चाहूँगा जल्दी से जल्दी आप इस पूरी शानदार सी चीज का स्क्रीनशॉट ले लेंगे। मैं चाहूँगा जल्द से जल्द आप इस शानदार सी चीज का स्क्रीनशॉट ले लेंगे। This is not case 1, this is basically case 2, ठीक है। ये अपने पास में आ चुका है सर केस नंबर 2, जो कि सवाल का ही पार्ट था। तो जल्दी आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर अपन आपको आगे अगले वाले कहानी पे लेकर के चलते हैं। बोलो हाँ कि ना? यस सर, बात तो समझ में आ गई है, ठीक है। चले बढ़िया भाई साहब, अब आ जाओ इसके अपन अगले वाले क्वेश्चन के ऊपर, क्वेश्चन नंबर 5, ठीक है। मैं एक बार स्क्रीन से हट जाता हूं ताकि आप लोग इस सवाल को बहुत ही शानदार तरह से देख सकें, कोई दिक्कत तो नहीं है? यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि 1 मीटर की long metallic rod is rotated with an angular frequency of 400 radian per second about an axis normal to the rod passing through one its end और वन ऑफ इट्स एंड्स, ठीक है। उसके बाद क्या मतलब बेसिकली क्या है कि ये रॉड है, ठीक है, रॉड के एक एंड से एक्सिस पास कर रहा है और वो जो एक्सिस पास कर रहा है ना वो इस रॉड के परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो ये जो रॉड है ना वो इसके अबाउट अगर मूव करेगी ना तो वो ऐसे मूव करेगी, बोलो हाँ कि ना, ठीक है। ये जो रॉड है ना वो अगर इस एक्सिस के अबाउट मूव करेगी तो ये ऐसे मूव करेगी, ठीक है। और ये एक्सिस मेरे पास आ रही है ऐसे कट करके निकल रही है, ठीक है, आया समझ? Yes sir. The other end of the rod is in contact with a circular metallic ring, ठीक है भाई, ये बात भी सही है। Constant and uniform magnetic field भी गिवन है which is parallel to the axis. भाई एक्सिस इस तरफ आ रही थी, ये जो रॉड था वो ऐसे कर गया रोटेट, ये जो रॉड था वो ऐसे कर गया रोटेट, तो जो सारी की सारी मैग्नेट, जो सारी की सारी एक्सिस है ना, मतलब इसकी जो रोटेशन एक्सिस है वो एक्सिस जो है वो दरअसल ऐसे मेरी तरफ आ रही है, और यही इसी एक्सिस के पैरेलल ऐसे मैग्नेटिक फील्ड भी डेवलप हो गई है। मतलब जब ये रॉड ऐसे करके रोटेट कर रहा है ना तो ये रॉड के रोटेशन के परपेंडिकुलर टक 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 करके सारी की सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस तरफ ही आ रही है, कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है सर, समझ में आ गया। इस रॉड के एक एंड पे ना एक सर्कुलर मेटालिक रिंग है जो कि अटैच्ड है। उसके बाद क्या हो रहा है, आ, ये चीज थी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Calculate the EMF developed between the centre and the ring, ठीक है। Calculate the EMF developed between the centre and the ring, ठीक है। तो ये अपने को निकालना है। अब जरा एक बात पे गौर करते हुए चलना अच्छे से। देखो भाई, इसको बनाते हैं अपन, सुनो अब तुम देखो कलाकारी इसमें पूरे। ये सर्कुलर पाथ में तो मैं इसको घुमा दूंगा, ये सर्कुलर पाथ में तो मैं इसको घुमा दूंगा, ठीक है। अब देख क्या हो रहा है यहाँ पे, एक रॉड की अपन बात कर लेते हैं। ये अपन यहाँ से लेके चलते हैं भाई साहब, ये ले लिया अपन एक पतली सी रॉड, ठीक है। इसकी लेंथ कितनी है सर, एल के बराबर है, ठीक है। और जो एक्सेस है ना वो दरअसल एक्सेस ऐसे पास कर रही है, ठीक है। और सारी की सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो वो इस एक्सेस के परपेंडिकुलर है, मतलब सॉरी इस एक्सेस के पैरेलल है। इसका मतलब सारी की सारी क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स हो चुकी हैं। इसका मतलब सारी की सारी जो फील्ड लाइन्स हैं सर वो हो चुकी हैं क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स, कोई दिक्कत नहीं है सर। सारी की सारी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स हैं वो हो चुकी हैं sir cross magnetic field lines. बढ़िया बढ़िया चल रहा है, शानदार चल रहा है, ज़बरदस्त, ठीक है। सारी की सारी हो चुकी हैं sir cross magnetic field lines, ठीक है। अब ज़रा गौर करना क्या होता है यहाँ पे। तो एक लॉन्ग मेटालिक रॉड है जो कि रोटेट करेगा विथ एंगुलर फ्रीक्वेंसी ऑफ 400 रेडियन पर सेकेंड, ठीक है। तो एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा अपन ले लेके लेके चल देते हैं 400 रेडियन पर सेकेंड के बराबर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। About an axis normal to the rod passing through one of its ends, वो वाला फंडा अपन के दिमाग में पूरा क्लियर हो चुका है, ठीक है। The other end of the rod is in contact with a circular metallic ring, सही बात है। A constant and uniform magnetic field कितना है, 0.5 टेस्ला, 0.5 टेस्ला की कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड जो है वो अप्लाई हो चुकी है पैरेलल टू द एक्सिस, मतलब बेसिकली क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड हो चुकी है इस प्लेन के लिए। Calculate the EMF developed between the centre and the ring, centre और रिंग के बीच में क्या ईएमएफ डेवलप होगा वो अपने को निकालना है, ठीक है। तो अब एक काम करते हुए चलते हैं अपन यहाँ पे। एक बात तुम समझो, ये जो मेरे पास रॉड है ना यहाँ पे, ये, ये जो अपने पास रॉड है, रॉड का जो ये सेंटर है इसकी लीनियर वेलोसिटी कुछ नहीं है, ठीक है। बिकॉज क्या है, ये तो लीनियरली मूव कर ही नहीं रहा है, तो जो लीनियर वेलोसिटी है वो सिर्फ इस वाले साइड की होगी। तो इसका अपन लेंथ कितना मान लेते हैं, इसका लेंथ अपन एल मान लेते हैं, ठीक है। और इसकी एंगुलर वेलोसिटी अपन ने कितनी मान ली, ओमेगा मान लिया, ठीक है। तो मैं इसको लिख देता हूँ कि linear velocity of one end, ठीक है, इसको अपन क्या लिख देते हैं कि linear velocity of one end is zero, ठीक है। लेकिन जो लीनियर वेलोसिटी दूसरे वाले एंड की है वो तो अपन को निकालना पड़ेगा। तो linear velocity of other end, ठीक है, is basically v is equals to क्या होता है, आर ओमेगा, ठीक है। आर बेसिकली यहाँ पे लेंथ के बराबर हो गया है और ओमेगा मतलब एल मतलब ओमेगा हो गया, ठीक है, बस इतनी सी बात है। ओमेगा मतलब होता है एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है। So this is basically the linear velocity, v लिख दिया अपन ने, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर, पूरा फंडा क्लियर, ठीक है। नाउ जैसे कि आप समझें इस बात को, यहाँ पर क्या पूछा हुआ है, यहाँ पे ईएमएफ इंड्यूस पूछा हुआ है। तो ईएमएफ इंड्यूस का बेसिकली फॉर्मूला क्या होता है, E is equals to B L V. EMF induce का बेसिकली फॉर्मूला क्या होता है सर, बी एल वी, यहाँ पे बी एल वी, ठीक है। अब देखते हुए चलना क्या होता है भाई साहब, यहाँ पे बी को रखो, एल को रखो। अब जो वी है ना, इस वी को अपन कैसे निकालेंगे, एक एंड का तो एंगुलर, एक एंड का तो लीनियर वेलोसिटी जीरो ही है, दूसरे वाले एंड का एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा है, इसका एवरेज ले लें तो zero plus L omega by two हो जाएगा, ठीक है। अब जब इसको मैं सॉल्व करूंगा ना तो ई is equal to क्या आएगा पता है, बी। अच्छा ये वन मीटर की रॉड थी क्या? यस सर, ये रॉड जो थी ना वो एक मीटर लंबी थी, मतलब एल जो है वो भी अपने पास गिवन है कि L is basically one metre. यहाँ तक का फंडा क्लियर? यस सर, यहाँ तक का फंडा क्लियर, ठीक है। तो बी एल, उसके बाद यहाँ पे क्या है, ओमेगा एल ओवर टू हो जाएगा, तो ये अपने पास कितना हो जाएगा, हाफ, उसके बाद कितना हो जाएगा बी ओमेगा एल का स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा बी ओमेगा एल का स्क्वायर, ठीक है। ये हाफ बी ओमेगा एल का स्क्वायर, इतनी सी बात थी, ठीक है। अब देख क्या होता है, ई is equals to अपने पास बी कितना आ जाएगा भाई साहब, बी है अपने पास 0.5, उसके बाद हाफ कितना है अपने पास, अच्छा फिर अगेन वही वन बाई टू आ गया, तो बी जीरो पॉइंट फाइव था, फिर वन बाई टू आ गया, फिर ओमेगा वॉज बेसिकली चार सौ ना, ओमेगा इज बेसिकली चार सौ और एल का स्क्वायर करेंगे तो वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर तो वन ही होता है, ठीक है। अब जरा ध्यान देना भाई साहब, ये जीरो पॉइंट फाइव का मतलब होता है वन बाई टू, ठीक है। तो one by two, one by two मतलब वन बाई फोर हो जाएगा, तो चार सौ अपॉन चार हो जाएगा, तो चार सौ अपॉन चार करेंगे तो अपने पास में कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा, तो सौ volt is the induced EMF, ठीक है। तो सौ वोल्ट इज द क्या आ जाएगा अपने पास में, इंड्यूस्ड ईएमएफ। क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? यस सर, पूरा क्लियर है। मैं चाहूंगा इस शानदार सी चीज का आप स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी। Three two one ready go, super done and super clear हो चुका है सर। चलें आगे बढ़ जाएं। यस सर, बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। अब आपको लेके आते हैं इसके अगले वाले क्वेश्चन की तरफ। A horizontal straight wire 10 meter long extending from east to west is falling with a speed of 5 meter per second at right angles to the horizontal component of the earth's magnetic field. ठीक है भाई साहब, रुको। Uh, 0.3 10 to the power minus चार वेबर, वेबर पर मीटर स्क्वायर। तीन चीज निकालनी है यहाँ पे, instantaneous value of EMF induce कितना होगा वायर में वो निकालना है, what is the direction of induced EMF वो निकालना है, उसके बाद विच और end of the wire is at the higher electrical potential, कौन सा end of the wire higher electrical potential पर होगा वो भी आपको निकालना है। एक बार सेल्फ ट्राई करो, सोच के देखो, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है। बन गया तो बहुत बढ़िया, अगर नहीं बनेगा तो फिर इसको मैं सॉल्व करवाऊंगा, लेकिन सेल्फ ट्राई तो बनता है सवाल के ऊपर यार, जल्दी करना प्लीज। चलें फिर हो गया पक्का, कुछ हुआ? यस सर। चलें आगे बढ़ेंगे इसके अंदर अब, ठीक है। तो क्या हो रहा है कि एक हॉरिजॉन्टल वायर है, एक हॉरिजॉन्टल वायर है जिसकी लेंथ है 10 मीटर के बराबर, extending from east to west, extending from east to west. तो एक 10 मीटर लंबा वायर है Which is basically extending from east west north south, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है भाई साहब, इसकी लेंथ कितनी है सर, इसकी लेंथ है अपने पास कुल मिला करके 10 मीटर के बराबर, ठीक है। तो लेंथ अपन लिख लेते हैं इसमें पूरी 10 मीटर के बराबर। उसके बाद सर यहाँ पे क्या हो रहा है, extending from east to west is falling with a speed of 5 metre per second, ठीक है। तो नीचे गिर रही है विद अ वेलोसिटी ऑफ कितना है सर इसका, 5 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। So this is falling down, this is falling down with a velocity of what, 5 metre per second, ठीक है। उसके बाद क्या बोला गया इसमें कि at right angles to the horizontal component of the earth's magnetic field, सही बात है। तो अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड ऐसे अंदर की तरफ जा रही है, ठीक है। तो क्रॉस अर्थ मैग्नेटिक फील्ड जो है वो बेसिकली क्रॉस नेचर की है। तो यहाँ पे अपने पास, यहाँ पे अपने पास लेंथ इसकी थी 10 मीटर के बराबर, वेलोसिटी ऐसी थी और मैग्नेटिक फील्ड जो है वो अंदर की तरफ जा रही है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोला गया है कि मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन है 0.3 10 की पावर माइनस चार, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड का इंडक्शन भी देके रखा है 0.3 और 10 की पावर क्या है सर, माइनस चार वेबर पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। 10 की पावर माइनस चार वेबर पर मीटर स्क्वायर, ये बात भी बिल्कुल सटीक है। उसके बाद क्या पूछा जा रहा है भाई साहब यहाँ पे, इसके बाद यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं कि what is the instantaneous value of the EMF induced in the wire, ठीक है। What is the instantaneous value of the EMF induced in the wire, ठीक है। तो जो पहला वाला केस है ना, जरा इस पे फोकस करना। नाउ ईएमएफ इंड्यूस्ड जो है ना, उसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा sir, B into L into V के बराबर, ठीक है। तो what is the value of magnetic field, तो 0.3 10 की पावर माइनस चार, 0.3 10 की पावर माइनस चार। What is the length, तो सर लेंथ है अपने पास में 10 मीटर के बराबर। What is the velocity, sir velocity अपने पास है 5। ये वाला फंडा समझ में आ गया? यस सर, ये वाला फंडा समझ में आ गया, ठीक है। तो एक काम करो, ये अपने पास 3 इंटू फाइव इंटू क्या हो जाएगा, 10 की पावर माइनस चार। चमका कुछ भाई साहब, 0.3 को 10 से मल्टीप्लाई करा 3 बच गया, वो बगल में 5 था और 10 की पावर माइनस चार, तो अपने पास आंसर कितना आ जाएगा, 15 और 10 की पावर माइनस चार, पंद्रह दस की पावर माइनस चार volt. This is going to be the induced EMF. क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है? यस सर, पंद्रह दस की पावर माइनस चार, ठीक है। अब यहाँ पे अपन देखते हैं कि what is the direction of induced current. सवाल का जो अगला वाला हिस्सा है वो पूछा है what is the direction of induced EMF, क्या डायरेक्शन होगा यहाँ पर मैं इंड्यूस्ड ईएमएफ का। तो अब जरा एक बात पे गौर करते हुए चलना भाई, यहाँ पे ना जहाँ इंड्यूस ईएमएफ वहाँ इंड्यूस करंट होगा अपने पास, तो फ्लेमिंग्स का अपन राइट हैंड रूल यूज कर लेंगे, ठीक है। इसमें अपन सेकंड वाले पॉइंट पे लिख देते हैं according to Fleming's right hand rule, induced EMF का डायरेक्शन चाहिए ना, तो अकॉर्डिंग टू यहाँ पे अपन काम करेंगे according to Fleming's right hand rule, यहाँ पे अपन काम करेंगे according to Fleming's right hand rule. क्या बात समझ में आती है जरा इस बात पे गौर करना। According to Fleming's right hand rule क्या बात समझ में आती है जरा देखो बेटा। तो पहली बात तो क्या होता है कि देखो ये है फादर मदर चिल्ड्रन, ठीक है। तो फोर्स कहाँ पे है, नीचे की तरफ, मैग्नेटिक फील्ड क्रॉस है, तो अपने पास यहाँ पे इंड्यूस ईएमएफ होगा from west to east direction, ठीक है। तो देयरफॉर तो डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस ईएमएफ क्या है, from west to east direction.
वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन की तरफ होगी, ठीक है। फ्रॉम वेस्ट टू क्या हो जाएगा सर, ईस्ट डायरेक्शन, ये हो जाएगा sir from west to east direction, ठीक है। अब आते हैं अपन दूसरे वाले केस के ऊपर, तो अब ये अच्छा तीसरा वाला केस देख लो अब इसमें, ठीक है। अब अपन चेक कर लेते हैं सर यहाँ पे case number three. Sir what is case number three, which end of the wire is at the higher electrical potential. तो भाई जहाँ से करंट फ्लो कर रहा है वो हाई पोटेंशियल, जहाँ पे करंट फ्लो कर रहा है वो लो पोटेंशियल, तो west side will be at the high electric potential. तो west side of the wire will be at west side of the wire, wire का जो वेस्ट वाला साइड है, west side of the wire is at the higher potential, is at the higher potential. West side जो होगा ना वायर का वो होगा at the higher potential, west side of the wire is at the higher potential. क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाली बात बैठ गई सही से? एक बार जरा जल्दी कंफर्मेशन दे दें, क्या आप लोगों को ये वाला फंडा पूरा समझ में आ गया? यस सर, ये वाला फंडा पूरा समझ में आ गया। निपटाएँ इसको, चलो ठीक है, बढ़िया, एक तरफा शानदार। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के ऊपर, ठीक है, बस आठ क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है, current in a circuit falls from पांच ampere to zero, zero ampere, ठीक है। मतलब यहाँ पे इनिशियल करंट कितना था अपने पास में, पांच एम्पियर फॉल्स फ्रॉम फाइव एम्पियर, और फाइनल करंट कितना है अपने पास में, फॉल्स टू जीरो एम्पियर, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये वाली बात समझ में आ गई। अच्छा, मतलब अगर मैं डी आई निकालूं, what is the change in current, तो वो निकलता है sir final current minus initial current, तो जीरो माइनस फाइव करेंगे तो अपने पास माइनस पांच एम्पियर, ठीक है। अब उसके बाद क्या हो रहा है, समय कितना लग रहा है सर, dt अपने पास समय कितना लग रहा है सर, सिर्फ और सिर्फ जीरो पॉइंट वन सेकेंड्स, ठीक है। समय अपने पास कितना लग रहा है सर, सिर्फ और सिर्फ जीरो पॉइंट वन सेकेंड्स। उसके बाद क्या बोला जा रहा है, if an average EMF of दो सौ वोल्ट, तो जो ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है सर वो तो हो रहा है दो सौ वोल्ट का EMF induce. If an average EMF of दो सौ volt is induced, give an estimate of the self inductance of the circuit. What is the self inductance of the circuit, क्या होगा सर्किट का सेल्फ इंडक्टेंस, ये अपने को निकालना है। तो नाउ अपन एक काम करते हैं, चलते हैं अपन फॉर्मूले से, अपन एक काम करते हैं, चलते हैं फॉर्मूले से। EMF induced is equals to basically क्या होता है sir, L times D I by D T, बोलो हाँ कि ना, ठीक है। तो एल बेसिकली क्या हो जाएगा, ई टाइम्स, ठीक है, एल बेसिकली क्या हो जाएगा, ई टाइम्स, अपन इसको यहाँ अगर पटके नीचे तो ई अपॉन नीचे आ जाएगा sir D I by D T, ठीक है। तो डी आई और मैं डी टी को ऊपर लेके जाता हूँ, दो मिनट बस जरा ध्यान देना। तो एल इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा सर अपने पास, ये ना मैं इसका मॉड्यूलस लूँगा because मेरे को लग रहा है कि करंट जो है वो अपने पास आएगा निगेटिव में, ठीक है, लेकिन सेल्फ इंडक्टेंस में निगेटिव आता नहीं है, तो इसका मतलब क्या है कि we have to take the modulus by default. तो ईएमएफ कितना अपने पास, ईएमएफ सर दो सौ है, डी टी कितना अपने पास में सर, डी टी अपने पास में सर जीरो पॉइंट वन है, और what is the D I का मॉडुलस, तो मतलब फाइनल माइनस इनिशियल, ये अपने पास 5 हो चुका था, ठीक है सर, 5 कर लिया अपन ने। तो एल अपने पास कितना हो जाएगा, 200 इंटू जीरो पॉइंट वन करेंगे तो 20, तो 20 अपॉन 5 करेंगे तो 4, तो देयरफॉर जो सेल्फ इंडक्टेंस है ना वो अपने पास में कितना हो जाएगा सर, 4 हेनरी का हो जाएगा सेल्फ इंडक्टेंस, ठीक है। अपने पास में जो सेल्फ इंडक्टेंस हो जाएगा, सेल्फ इंडक्टेंस जो हो जाएगा वो हो जाएगा सर 4 हेनरी का, बात ही खत्म, ठीक है। आया समझ की नहीं? फोर एच लिख दो, बस शुरू होते ही कहानी खत्म हो चुकी है। जल्दी आप इस शानदार सी चीज का स्क्रीनशॉट लेंगे। बताएँ क्लियर है क्या? यस सर, ये वाला फंडा पूरा सुप्रीम तरह से क्लियर हो चुका है। आगे बढ़े, चलो अब आपको लेके आते हैं इससे क्वेश्चन नंबर 8 के ऊपर। मैं एक बार स्क्रीन से हट जाता हूं ताकि आप लोग सवाल को बहुत ही शानदार तरह से देख सके। हो गया, चलें। Yes sir, a pair of adjacent coil has a mutual inductance of 1.5 henry, मतलब M की वैल्यू कितनी है सर, M की वैल्यू है सर 1.5 हेनरी। उसके बाद क्या बोला जा रहा है, if the current in one coil changes from 0 to 20 ampere, ठीक है, मतलब करंट जो है ना इनिशियली 0 एम्पियर है और उसके बाद फाइनली जो करंट है उसकी वैल्यू कितनी हो चुकी है सर, 20 एम्पियर हो चुकी है। तो current basically changes from 0 ampere to 20 ampere. और समय कितना लग रहा है इसको, समय लग रहा है सर इसको सिर्फ और सिर्फ कितना, 0.5 सेकेंड्स, ठीक है। समय लग रहा है इसको सिर्फ और सिर्फ कितना sir, 0.5 seconds. Now what is the change in the change of flux linkage with the other coil, ठीक है, मतलब आपको सिर्फ चेंज इन द फ्लक्स निकालना है, आपको सिर्फ चेंज इन द फ्लक्स निकालना है। क्या ये गिवन जो पैरामीटर्स हैं, क्या वो गिवन पैरामीटर्स आपके दिमाग में सही से बैठ पा रहे हैं? क्या जो गिवन पैरामीटर्स हैं क्या वो आपके दिमाग में सही से बैठ पा रहे हैं? यस सर, ये वाला फंडा सही से समझ में आ तो गया, ठीक है। अब जरा ध्यान देना क्या होता है, देखो आपको निकालना है ईएमएफ इंड्यूस, तो आप जानते हैं ईएमएफ इंड्यूस का एक फॉर्मूला होता है कि rate of change of magnetic flux निकाल दिया, बोलो हाँ कि ना? यस सर, बात तो सही है। अच्छा, ईएमएफ इंड्यूस का एक और फॉर्मूला होता है, वो फॉर्मूला क्या होता है, एम को रख लेना बाहर और यहाँ पे आ जाएगा D I by D T, ठीक है। एक फॉर्मूला तो सर ये वाला भी होता है, इसको अपन बोल देंगे फॉर्मूला नंबर 2 और इसको अपन ने वैसे भी नाम दे के रखा हुआ है फॉर्मूला नंबर 1, ठीक है। अब जैसे ही ये दोनों इंड्यूस ईएमएफ थे, तो जैसे ही मैं इसको इक्वेट करूंगा, इन दोनों ईएमएफ को जैसे ही मैं इक्वेट करूंगा, फर्स्ट एंड सेकंड को जैसे मैं इक्वेट करूंगा तो क्या मिलने वाला है मेरे को, जरा गौर करना। यहाँ पे डी फाई डी टी निपट चुका है, एम टाइम्स डी आई, ठीक है, डी टी निपट चुका है। तो चेंज इन फ्लक्स निकालना है। What is the value for M, sir M की वैल्यू अपने पास 1.5 और उसके बाद what is the value, what is the value for D I, तो सर डी आई का मतलब क्या होगा, फाइनल माइनस इनिशियल करना पड़ेगा, बस इतनी सी बात है। तो डी आई का मतलब क्या होगा, फाइनल करंट में से इनिशियल करंट को माइनस कर देंगे, ठीक है। चलो तो यहां से मिल जाएगा चेंज इन फ्लक्स, तो 1.5, उसके बाद फाइनली करंट कितना आ चुका है सर 20, और माइनस इनिशियली करंट क्या था सर 0, तो यहां से अपने पास में जो चेंज इन फ्लक्स है ना वो आ जाएगा 1.5 इंटू क्या आ जाएगा 20, ठीक है। तो 15 इंटू 2 आ जाएगा, तो 15 इंटू 2 करेंगे तो कितना आ जाएगा 30, और 30 weber is the amount of magnetic flux, ठीक है, 30 weber is the amount of magnetic flux. क्या आप लोग के दिमाग में ये वाला फंडा क्लियर हो गया है? जल्दी मुझे कंफर्मेशन दें, पक्का? 3 2 1 ready go, super clear, super done, yes sir, शानदार। और इसी के साथ खत्म होते हुए ncert solutions. उम्मीद करता हूं आपको पूरा सोल्यूशन बहुत ही बेहतरीन तरह से समझ में आ गया होगा। अगर आपको लगता है कि इस वीडियो ने आपकी प्रॉपर्ली हेल्प करी है तो बनता यह है कि आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, उसके बाद इस वीडियो को शेयर कर दो अपने सारे मित्र मंडल में, सबको बता दो कि Magnet Brains के चैनल पर प्लेलिस्ट में physics में क्या-क्या शानदार चीजें ऐड हो चुकी हैं और क्या जबरदस्त चीजें आप तक और भी जल्द से जल्द पहुंचने वाली हैं। अगर आपका कोई भी फीडबैक है या सजेशन है, तारीफ है या बुराइयां या जो कुछ भी है, तो बड़ी प्यार भरे शब्दों में अपनी सारी बातें आप मुझ तक पहुंचा सकते हैं यूजिंग द कमेंट सेक्शन, ठीक है। और अगर आपका और भी कोई फीडबैक है, अगर आप मुझे और बताना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन को आप बाकायदा यूज करें, प्रॉपरली यूज करें और बड़े प्यार भरे शब्दों में अपनी सारी बातें मुझ तक पहुंचा दें, ठीक है। इसी के साथ खत्म करते हैं इस पूरे वीडियो को। और जैसे कि आप सब जानते हैं कि Magnet Brains जो प्रोवाइड करता है वो English medium as well as Hindi medium वाली classes with entire full complete syllabus coverage, CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board और वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। इसके अलावा अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप Magnet Brains के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के विजिट कर सकते हैं। Thank you so much.